स्लाम लेकुम व्यूवर्स प्रोग्राम देख रहे हैं आप ब्रास टैक्स और मैं हूँ आपकी होस्त मारुख कुरेशी हमारे साथ मौजूद है हमारे अनलिस्ट जनाब जैद हामेद साथ असलाम लेकुम सर्व व्यूवर्स आपको पता है कि हमने स्लसला शुरू किया हुआ है नेमत अल्लाश शाव वली के हवाले से अल्लाश के वली जिनके बारे में हम डिसकस कर रहे हैं ब्रास टैक्स की स्पेशल एडिशन में दो जो हैं एपिसोड जिसकी हम लोग रिकॉर्ड कर चुके हैं आज इस सिलसले की तीसरी कड़ी है थोड़ा साम ब्रीफ बैग्राउंट पहले इसका ले लेते हैं कि हमने कहां तक वाकिया जो हैं वो डिसकस किये हैं और इन फैक्ट सेंट्रल एजिया तक जो उनकी प्रेडिक्शन थी वो हम डिसकस कर चुके थे वहां से आज आज देखते हैं कि जैट साब हमें क्या बताते हैं जी जैट साब ये देखें जिस तरह मारूख आपने कहा कि हम आल्मॉस्ट नाइंटीन सेंचुरी के आखिर में पहुंचे हुए हैं एशिया वस्ती में जो ग्रेट गेम कहला गया था जो रॉशियन्स अपनी मॉस्को स्टेट से नीचे उतरते हुए सेंट्रल एशिया में और दागिस्तान और मुस्लमानों के उन इलागों पर कि जो एशिया वस्ती कहला थे थे मावरावन नहर दर्या के परली पार के लाके तो उन सारे लागों पर खब्दा करने के बारे में जो प्रेडिक्शन्स ने मतुला शावली ने कहीं थी उनको मकमल करने के बाद आज हम इस से आगे चलते हैं लेट सी वाट शी सेज़ नाइटीन सेंच्टी के आखर में तुर्की में सुल्तान अब्दुल्हमीद गुजरे है यूज जो ग्रेट सुल्तान खिलाफत उसमानिया उस वक्सिक मैन आफ यूरोप दरूर कहलाती थी यह एक ऐसी सल्तना थी जो कमजोर होती जा रहे थी और चारण तरफ से खिलाफत उसमानिया पर हमले हो रहे थे उसके बाद बावजूद सुल्तान अब्दुल्हमीद एक बड़ी गहरतमन और बड़े दलेर हुक्मरान थे उन्होंने उस जमाने में जब अंग्रेजों ने कोई तोहीन रसालत के हवाले से कोई काटून या कोई ड्रामे बनाने की कोशश की यूरोप में और फ्रांस में और लंग में तो उस वक्त सुल्तान अब्दुल्हमीद ने अतनी तमाम तर कमजोरी के बावजूद वो इतने जलाली और हज़ूर से महबबत करने वाले थे जिन्होंने फ्रेंच और ब्रेडिश इंबास्टर्स को बुलाया और मिलिटरी युनिफॉर्म में इंसे मिलने के लिए गया औ तलवार में इस पर रखके कहा कि अगर वो ड्रामे तुमने पैरिस अफ्लांग में बंद नहीं कराए तो खिलाफत असमानिया तुम पर एलाने जंग करेगी और इस्राइलियों ने उस वक्त यहूदियों ने सुल्तान अब्दुल्हमीद से कहा था कि हमको इस्राइल का जो कहतें कि इस्लाम में एक बादशाओ जिसका नाम अब्दुल्हमीद होगा एरान के शेंशाओं की तरह बँड़ा आदिल होगा जानी फार्सी में है ऐस बादशाओ असलाम अब्दुल्हमीद नामी चूंके कबद कुसरो अदल शाह जमाना वो एक बादशाओ गुदरेगा कि जो आदल बादशा होगा जो का अदल के साथ हकूमत करेगा और अब्दलहमीद उसका नामीद नामी ने बताती है बिल्कुर सुल्तान अब्दलहमीद के जमाने में बहुत ज़्यादा साजशें खिलाफत उस्मानिया के खिलाफ शुरू हो गई थी जैसे हमने कहा कि यहूदियों ने जब यह देखा कि सुल्तान अब्दलहमीद अब फलस्तीन का इलागा हमें नहीं दे रहें तो उन्होंने उसके बिर्टिश इंपायर से निगोसेशन की बाचीत की साजश की कि अब खिलाफत उस्मानिया को तोड़ के छोटा करना पड़ेगा और तोड़ने के बाद जो इलाके खाली होंगे उसमें इसराइल की रियास्त क्याम होगा तो आपको याद होगा कि पहली जंग एजीम के बाद इन्होंने बैलफोर डेकलरेशन की थी पहली जंग एजीम के बाद खिलाफत इसमानिया तोड़ गी और वैलफोर डेकलरेशन की थी कि जिसमें बिटिश इंपायरलें लॉर्ड रॉस्चाइल को जो यहूदी बैंकर था उसको खत लेकर कहा था कि आब यहूदियों को खुशकबरी दे दीजे कि बिटिश गावर्मेंट जो है अब फलस्तीन में एक इसराइल की रियासत ख्याम वजूद मिलाना चाहती है तो यह सारी साधशें खिलाफत इसमानिया के खिलाफ सुल्तान अब्दलहमीद के जमाने में हुई उस दमाने में इसके उपर नेमत अलाफ शाह वली एक और बड़ा खुबसूरत शेयर कहते हैं कि नसारा दुशमनी से उस पर चारों तरफ से हमले करेंगे उसके मुल्क पर हीले और बहाने से कब्जा हो जाएगा जो इसाई हैं चारों तरफ से हमले करना शुरू करेंगे उसके मुल्क के उपर और चकर से फ्रॉड से फसाद से धोका बाजी से उसके मुल्क पर कब्जा करते चले जाएंगे और ये सारी केंपेन हमने खिलाफत इसमानिया के लिए बीसवी सदी का आगाज ही था कि खिलाफत इसमानिया के खिलाफ एक से एक साद शुरू हो गई थी 1912 में جو بیلکن وارز शुरू होती है बलकान की जंग शुरू होती है और साथ साथ तराबलस की जंग होती है ति ये वो वक्त होता है कि जब लामा एकबाल ने भी वो खुब्सूरत शेयर कहे थे फात्मा बिंते अब्दुल्ला के होाले से वो बच्ची जो खिलाफत इस्मानिया को बचाने के लिए तराबलस में जंग करती है घाजियों को पानी पिलाते वे शहीद होती है वो सारे यही वाक्यात है कि नसाराथ चारों तरफ से बैलकन वार्व में अर्बिया मॉन्टिनेग्रो और जो बैलकन के लिए उन्होंने बगावत बर्पा की खिलाफत इस्मानिया के खिलाफ तो इसके बारे में नेमत अला शाह वली ने हैरत अंगेस प्रेडिक्शन पहले की थी इस वक्त निमत अला शाह वली अपनी प्रेडिक्शन पे बताते हैं कि एक बहुत बड़ी जंग अजीम बर्पा होने वाली यहीं फिर्स वर्ल्ड वार्व की बात इन्होंने पहले की और यह सुनने वाला शेयर है कहते है कि जर्मनी की जंग में आस्मान इसाईयों को मुब्तला कर देगा तबाही और बर्बादी का निशान उनके लिए जाहर होगा यानि अखतु सादु नसौरा रफलक तर जंग जीम नुकबत वाद बार इशां रा निशां पैदा शवद यानि जीम की जर्मनी अच्छा लाइक जर्मनी बेशक उस जमाने में जब इनोंगे उसकाईद ये नाम नहों इन मलक होगे लेकिन उनोंने वो लुक्तें इस्तिमाल किय आए ठैक्ली कि जोड़ में लोगों को ये समझ में आएंग झान के ये शियर अब फिगर देते हैं मतब इस इस टनेंग इस अबसलोटली इमेजिंग कहते हैं ता चार साल जंगी उफ्तद बर माखरब फौते अलफ बगरू वजीम वखासे काना चार साल तक यूरोप में ये जंग जारी रहेगी ना सिर्फ नाम बताते हैं बलके फिगर्स भी देरें चार साल तक ये जंग जारी रहेगी मगर जो अलफ है वो घद्दारी और मकारी से जीम पर फता हसल कर लेगा जो उस दोर में अलफ है वो इंगलिस्तान और जीम पर यानि जर्मनी को शिकस्त होगी घद्दारी और धोके के साथ और चार साली जंग जारी रहेगी उस यूरोप में चार साल लड़ाई होगी और अलिफ जीम पर मकारी से फता पा लेगा पहली जंग एजीम 1914 में शुरू होती है 1918 तक रहती पूरे चार साल यूरोप में रही शदीद जंग हुई हौलनाथ जंग इससे पहले इंसानियत में कभी इतने इंडस्रियल स्केल पे खतल और गालत नहीं देखा था अब आगे सुनिये यानि इस इवन मोर स्टाने फिगर देते हैं नेमत अला शाव बली कि इस पहली जंग में एक करोड एकत्तिस लाक अफराद हलाक होंगे और तमाम बात के आने वाली रिसर्च ने जिसमें कैजूल्टी इस डिफाइन की गई फर्स वर्ल वार की ये बात कन्फर्म हो चुकी है वेस्टिन सोर्सिस से भी कि इस जंग में एक करोड तीस लाक के आस पास लोग मारे गए थैं और निमत अल्ला शाव ली कहते हैं जंग अजीम होगी जंग अजीम बाशत लवस तेमल किया है जंग अजीम बाशत चुकल अजीम साजत शदीद चुकल गारत होगी तबाही बरबादी होगी यक सदो सी ओ लक सी ओ यक लक बाशद शुमार जाना एक करोर एकत्थिस लाख अफराद इसमें मारे जाएंगे बतलब इस से जदा वो डिटेल बताएं नी सकते इस लाइक बहुत जदा एक्जेक्ट होगा है बहुत जदा एक्जेक्ट है अब देखिए फर्स वर्ल वार के बाद हुआ क्या था फर्स वर्ल वार के बाद पूरी दुनिया में जो एकनॉमिक पॉलिटिकल मिलिटरी ओर्रस खाइम किये गए थे खिलाफत इसमानिया तो बिलकुल कमज़र हो गई थी और पूरी दुनिया में एक तरफ कैपिटलिस्ट ब्लॉक था एक तरफ कॉमिनिस्ट ब्लॉक था एक तरफ मगर्ब की यानि इस्टन ब्लॉक था एक तरफ वेस्टन ब्लॉक था और दोनों कॉफर के ब्लॉक थे कैपिटलिस्म कॉमिनिस्म भी थी हर तरफ कुफर के मुखतले फॉर्म ने पूरी दुनिया पर कबजा कर लिया था और पहली जंग एजीम के बाद पहली मरतबा ये थी कि मुसल्मान इस तरह गाइब हो चुके थे दुनिया से के ना कोई पॉलिटिकल ना कोई एकॉनॉमिक ना कोई मिलिटरी पार ना कोई इडिलोजिकल पार मुसल्मानों को तरह वो जूरी था कुफरी कुफर था सिवाए मक्का मदीना के और अफगानिस्तान के थोड़े से लाके के बाकी तमाम खितों पे कुफर अबजा करते हैं तो इस जंग एजीम के बाद निमत अल्ला शावली जो उस जमाने में जब यह बाते हैं यह कर रहे होंगे लोगों के लिए यकीन करना मुंकिन नहीं होगा भी कैसे मुंकिन हो सकता इंसानित की तारीफ में कभी ऐसा वक्त नहीं आया कि मश्रिकों मगर्ब में सरफ काफिर हुक्मरानों जो जाहरन ट्रूस हो गया उसके बाद मगर्ब में आपस में तसादम काइम रहा जर्मिनी भी जंग की तैयारियां करता रहा इंगलिन भी जंग की तैयारियां करता रहा अपनी प्रेडिक्शन्स में अपने आने वाले वाकियात के मुशाहिदात में जो सीर थे आने वाले दोर को बुर्लान को दिखा रहा था उसमें ये बात